गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, हमारे आज के क्लास में हम लोग एक पोएम the kite जिसे लिखने वाले हैरी वैन है उसके बारे में बात करने वाले हैं। अगर हम काइट पतंग के बारे में बात करें तो हम सब लोगों को पतंग उड़ाना बहुत ही ज़्यादा पसंद है और हम में से कईयों ने तो पतंग उड़ाई भी होगी। इस कहानी में हम लोग, इस पोएम में हम लोग जानने वाले हैं कि पतंग जो है वह आसमान में कैसे उड़ती है। तो चलिए शुरू करते हैं हमारी आज की poem. How bright on the blue is a kite when it's new. कितना अच्छा लगता है एक पतंग जब वह नीले आसमान में उड़ता है। With a dive and a dip it snaps its tail. जब पतंग आसमान में उड़ता है तो वह ऊपर नीचे गोते खाता है, जिस तरह में समुद्र में जहाज गोते खाते हैं तो पतंग भी गोते खाते हैं और अपनी पूंछ को लहराते हुए जाते हैं। Then soars like a ship with only a sail. और जिस तरीके से कोई जहाज़ जो है वह ऊंची उड़ान भरता है, लंबी दूरी तय करता है, उसी तरीके से पतंग भी क्या करता है, लंबी दूरी तय करता है अपनी एक छोटी सी पूंछ से। As over tides of wind it rides. कहाँ पे? तो तेज़ चलती हुई हवाओं पे वह सवार होता है और उड़ता है। हम जानते हैं कि जब पतंग के सरफेस पे हवा चलता है, लगता है, तभी वह उड़ता है। अब आगे क्या बोला जाता है? Climbs to the crest of the gust and pulls. यह क्या करता है? बहुत ही ज़्यादा ऊंचा उड़ता है, बहुत ही ज़्यादा इसके अंदर उमंग होता है जब इसे खींचा जाता है। हम देखते हैं कि जब कभी भी हम लोग पतंग उड़ाते हैं और उसकी डोर को खींचते हैं तो वह और भी ज़्यादा आसमान में उड़ने लगता है। अब आगे बोला जाता है then seems to rest as wind falls. लेकिन अब क्या हो जाता है, थोड़ी देर के लिए रुक जाता है। कब रुक जाता है? जब हवाएं धीमी हो जाती है या फिर चलना बंद कर देती है। When string goes slack you wind it back. और जब उसके जो धागे हैं पतंग के ढीले होने लगते हैं तो क्या करते हो आप, उस धागे को लपेटते हो।
And runs until a new breeze blow और दौड़ते हो जब तक दोबारा कोई एक नई हवा नहीं चलना शुरू करती है। And its wings fill and up it goes और जब उस पर हवाएँ पड़ती है तो वह दोबारा आसमान में उड़ने लगता है। How bright on the blue is a kite when it's new कितना सुंदर लगता है एक नया पतंग जब वह नीले आसमान में उड़ता है। But a wretched thing you never will see लेकिन एक दुर्भाग्यवश एक घटना है जिसे आप कभी नहीं देख पाओगे। अब वह दुर्भाग्यवश घटना क्या है? When it flaps on a string in the top of a tree मतलब जब पतंग के जो धागे जो है एक लंबे से पेड़ पे पड़ जाते हैं और उसे खींचने के क्रम में पतंग फट जाती है। तो हमारी आज की क्लास में इतना ही, मिलते हैं हमारी नेक्स्ट क्लास में।